Hello friends, very good evening to all of you. दोस्तों आज का वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट और खास होने जा रहा है। दोस्तों आज इस वीडियो के माध्यम से बिहार में जो नर्सिंग फील्ड में जो मेडिकल डिपार्टमेंट जो वैकेंसी आने वाला है उस वैकेंसी का सिलेबस के बारे में पूरा डिटेल्स में मैं एक्सप्लेनेशन करने जा रहा हूं कि क्या सिलेबस होने जा रहा है, क्या कुछ वैकेंसी में क्या कुछ चेंजेज हुआ है या फिर कब तक वैकेंसी आने जा रहा है और anm या gnm का सिलेबस में क्या कुछ चेंजेज हुआ और कैसे हम लोगों को स्टडी करना है, वो सारा इस वीडियो के माध्यम से मैं डिस्कस करने जा रहा हूं। तो सभी लोग इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा अपने यार दोस्त के पास, जिस तरीका से आप सभी लोग जो क्लासेस में क्लासेस को शेयर करते थे, ठीक है ना। तो चलिए आज का सेशन को हम लोग स्टार्ट करते हैं, आज का इंपॉर्टेंट सेशन की ओर, ठीक है ना। तो सबसे पहले ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले मैं आप लोगों को एक बात को कंफर्म कर दूं कि आपका बिहार में जो एग्जाम होगा और जो वैकेंसी जो BTSC के तहत जो वैकेंसी आएगा वो सभी वैकेंसी में क्या होगा, एग्जाम होगा। क्योंकि बिहार का गजट जो आया था उस गजट में क्लियरली इन्होंने मेंशन कर रखा था, चाहे आपके पास जितना भी एक्सपीरियंस है या फिर आपके पास हायर डिग्री है, जो कुछ है आपको एग्जाम में पास करना ही पड़ेगा अगर BTSC के तहत आप, अ, नर्सिंग फील्ड में जॉब लेना चाहते हैं तो, ठीक है ना। तो ये वीडियो इसके बारे में ऑलरेडी बहुत बार वीडियो में बता दिया हूं। तो इसका मतलब सिंपल सा आप एक बार ये पीडीएफ ग्रुप में भी सेंड किया तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में WhatsApp Group का लिंक है, वहां पे ज्वाइन कर लीजिएगा। वहां पे, अ, anm, GNM nursing field के, अ, सब कैंडिडेट ऑलरेडी ज्वाइन किए हुए, दो जो ग्रुप ऑलरेडी फुल हो गया, तीसरा ग्रुप का लिंक ऑलरेडी डाला गया है, ठीक है ना। तो मैं आपको बता दूं कि ये आप अब जितने भी वैकेंसी आने वाले हैं आपको एग्जाम तो देना ही पड़ेगा, ये तो क्लियर हो गया। अब बात करते हैं कि सिलेबस क्या कुछ रहने वाला है, ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले सिलेबस की बात करते हैं तो आपको ये competitive examination for recruitment of anm Bihar, recruitment of anm Bihar का ये जो सिलेबस है जिसमें health promotion, midwifery, child health nursing, community health nursing, health care management, primary health care nursing, ये आपका छह बुक जो आप लोगों ने पढ़ा है, अ, नर्सिंग फील्ड में, अ, anm करते वक्त, वो ये सिलेबस में पूरा इसी से टेक्निकल पोर्शन पूछा जाएगा, ये कंफर्म हो गया, ठीक है ना। तो ये सारा सिलेबस क्या-क्या कुछ है, जैसे मिडवाइफरी में क्या-क्या पढ़ना है, प्राइमरी हेल्थ केयर में क्या-क्या पढ़ना है, चाइल्ड हेल्थ केयर में क्या पढ़ना है, अ, कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग में क्या पढ़ना है, हेल्थ केयर मैनेजमेंट में क्या पढ़ना है, हेल्थ प्रमोशन में क्या पढ़ना है, ये सारा कुछ ऑलरेडी आपको एप्लीकेशन पे डिटेल्स में करवाया जा रहा है। जिस तरीका से सफलता बैच वालों के लिए सफलता बैच में जो है ना सारा कुछ करवाया गया था।
अब बात करते हैं कि जो वैकेंसी आएगा वो वैकेंसी में क्या कुछ होने जा रहा है, तो ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले जो वैकेंसी जो आएगा ना, उसमें आपका जो वैकेंसी है वो आप लोग सबसे पहले ये यहाँ पर देखिए, उसके बाद मैं आगे बात करूंगा। वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा बट पूरा क्लियर, अ, यहाँ पर, अ, आपको सारा कुछ होने जा रहा है, ध्यान दीजिएगा। जो वैकेंसी आएगा ना, ये वैकेंसी में लगभग ध्यान दीजिएगा पैंतालीस हजार पदों पर वैकेंसी आने जा रहा है, जिसमें अलग-अलग पद पर है, जैसे सहायक प्रधान, अ, प्रधानाध्यापक का पंद्रह सौ उनचालीस, विशेष पदाधिकारी का जो है ना ये आपका सहायक प्राध्यापक तेरह उनचालीस है, विशेष चिकित्सा पदाधिकारी का पैंतीस तेईस है, उस तरीका समान चिकित्सा का तीन सौ छियानवे, समान चिकित्सा पदाधिकारी जो कि संविदा पर है, ये सब जो है ना संविदा पर, जो वैकेंसी संविदा पर आएगा कॉन्ट्रैक्ट बेसिस, वो यहाँ पर संविदा लिखा हुआ है। बारह सौ नब्बे दंत चिकित्सक का चौसठ चौसठ, सिस्टर ट्यूटर का तीन सौ बासठ, नर्स का जो कि जीएनएम है, ध्यान दीजिएगा जीएनएम का बासठ सौ अंठानवे ऑलरेडी इस, और इसमें वीडियो बना दी बताया हूं कि बासठ सौ अंठानवे वैकेंसी आ रहा है। anm जो कि नर्सिंग फील्ड का पंद्रह हजार उन नवासी वैकेंसी है, फार्मासिस्ट का वैकेंसी है, इतना देख सकते हैं, x ray technician, OT assistant, ECG technician, lab technician, dresser, इस सभी का सीएचओ जो कि बीएससी नर्सिंग वाले जो कैंडिडेट और जो जीएनएम वाले कैंडिडेट होते हैं जो सीएचओ का पोस्ट के लिए आ, वेट कर रहे थे, वो संविदा में वैकेंसी आ रहा है, आने जा रहा है जो कि पैंतालीस सौ वैकेंसी है। ये सब वैकेंसी आने जा रहा है। तो सिलेबस सबका जो है ना, देखिए नर्सिंग फील्ड में anm, जीएनएम और ये सीएचओ, ये सब का वैकेंसी जो है ना लगभग सेम होता है, ठीक है ना। बाकी कुछ का डिफरेंट डिफरेंट होता है जो सिलेबस ऑलरेडी यहां पर बताया गया है। जो मैं आप अब अभी आप लोग को सिलेबस बताया वो anm का सिलेबस था, ये जो सिलेबस अभी है ये आपका anm का सिलेबस है। इसमें जीएनएम का सिलेबस, जीएनएम की अगर एग्जाम की बात करते हो तो जीएन में एक दो टॉपिक और एड ऑन कर सकता है, बट नॉट कंपलसरी कर सकता है, ठीक है ना। एक बात और यहां पर ध्यान देने वाली बात है कि जब वैकेंसी आएगा, नोटिफिकेशन आएगा, उसमें भी ये सभी सिलेबस का जिक्र होगा, कैसे कैसे आपका एग्जाम को लिया जाएगा, ठीक है ना, कैसे कैसे। तो अभी हम लोगों को जो पढ़ना है, जो BTSC ने जो सिलेबस जारी किया है, ये BTSC ने जो सिलेबस जारी किया anm के लिए, इसमें कोई पार्टिकुलर वैकेंसी का सिलेबस नहीं था। इसमें बताया था कि anm के तहत जो वैकेंसी आएगा, anm का वैकेंसी आएगा, उसमें ये सिलेबस को पूछा जाएगा। इससे पहले जो संविदा पे जो वैकेंसी आया था anm का, उसमें टेक्निकल जो तो पूछा ही था, साथ में नॉन टेक का भी पार्ट पूछा था, जैसे जीके हो गया, आपका मैथ हो गया, रीजनिंग हो गया। बट इससे पहले जो दस हजार सात सौ नौ जो एग्जाम हुआ उसमें टेक्निकल का कुछ जो है ना, नॉन टेक का कुछ भी पार्ट नहीं पूछा, सिर्फ और सिर्फ टेक्निकल से पूछा था, और वो सिलेबस टेक्निकल का ही जारी किया था, जो ऑलरेडी मैंने अभी आपको लोगों को दिखाया हूं। तो आपका जो एग्जाम होगा ना, अभी जब तक नोटिफिकेशन नहीं आ जाता, आपका मतलब जो सिलेबस जारी किया है वही सिलेबस को आप लोगों को स्टडी करवाया जा रहा है और वही सिलेबस को कंप्लीट करना है, ठीक है ना। अगर कुछ एड ऑन करेगा तो टेक्निक नॉन टेक पार्ट को ऐड कर सकता है। नॉन टेक पार्ट जैसे मैथ, रीजनिंग, जीके को कुछ पोर्शन ऐड कर सकता है, बट नॉट कंपलसरी, वो भी जो संविदा वाले वैकेंसी आएगा उसमें ऐड कर सकता है, ठीक है ना। बट अभी के लिए जो वैकेंसी है का जो सिलेबस है वो फिलहाल सिलेबस जो ये जारी किया यही सिलेबस को कंप्लीट करना है। अगर वो कुछ अगर ऐड कर भी देता है नॉन टेक पार्ट तो वो हम लोग लास्ट में टाइम रहते कवर कर लेंगे, लेकिन ये जो टेक्निकल पार्ट है ये तो 100% सिलेबस यही रहने वाला है, ठीक है ना, यही रहने वाला है। तो ये सभी का तैयारी कैसे करना है वो सबसे पहले ध्यान दीजिएगा। जब आपको Study INDIA ADDA का एप्लीकेशन पर आइएगा तो यहां पर देख सकते हैं btsc anm GNM का फाउंडेशन बैच जो स्टार्ट किया गया है, जिसका वैलिडिटी साल भर का है, साथ साथ में सफलता बैच का पूरा कोर्स जिससे बिहार का सबसे ज्यादा रिजल्ट हुआ Study INDIA ADDA से, जो आपने देखा होगा आपके आसपास पड़ोस में जो पढ़े होंगे, जो रिजल्ट लिए होंगे, उनसे भी फीडबैक लीजिएगा, ठीक है ना, उससे पूछ, उनसे पूछिएगा, ठीक है ना। तो ये जो, जो वैकेंसी का जो सफलता बैच का पूरा सिलेबस है, ये सारा सिलेबस ये जो है ना फाउंडेशन बैच में फ्री में दे दिया गया, पूरी तरीका से फ्री में। देखिएगा यहाँ पर बूस्टर नोट्स हो गया, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, महामैराथन जो हुआ था सारा, anm का technical chapter wise, health promotion पूरा चैप्टर वाइज दे दिया गया है, child health nursing chapter wise, community health nursing chapter wise, theory primary health nursing chapter wise, midwifery का पूरा chapter wise, health centre management का पूरा चैप्टर वाइज, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का पूरा चैप्टर वाइज, ये सारा free of cost foundation batch जो ज्वाइन करते हैं वो सभी को दे दिया गया है, ठीक है ना। साथ में यहां पर देखिएगा फाउंडेशन बैच भी लिखा गया है, ठीक है ना। तो ये जो भी अभी लाइव क्लासेस जितने भी चल रहे हैं, जो सारा क्लासेस ये फाउंडेशन बैच में आकर के सेव होते हैं। तो आप लोग को जब ज्वाइन कीजिएगा तो ये फाउंडेशन बैच को पूरी तरीका से डेली बेसिस पे लाइव क्लासेस, रिकॉर्डेड क्लास के रूप में कंप्लीट करना है। जब भी टाइम मिले आप पढ़ाई कीजिए, जब टाइम नहीं मिले तो वो क्लास लाइव वाला रिकॉर्ड हो जाएगा, तो वो रिकॉर्डेड सेक्शन में चला जाएगा, तो आप रिकॉर्ड को देख सकते हैं। देखिएगा जैसे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूरा करवाया गया था, अभी जो है ना दो तीन वो प्रीवियस ईयर करवाया गया है, जिसका यहाँ से वीडियो देख सकते हैं और पीडीएफ पे क्लिक कीजिएगा तो सामने आपका पीडीएफ ओपन हो जाएगा, ठीक है ना। पूरा डिटेल्स में सारा कुछ जो करवाया जा रहा है, ठीक है ना। जैसे यहाँ पर ये भी देख सकते हैं, पूरा डिटेल्स में सारा कुछ पीडीएफ के साथ में, पीडीएफ वीडियो के साथ में हर एक चीज कॉन्सेप्ट को दिया जा रहा है, ताकि कहीं पे आप लोगों को प्रॉब्लम ना हो, ठीक है ना। देखिए हेल्थ प्रमोशन क्लासेज अभी चल रहा है, ठीक है ना। यहाँ पर पीडीएफ देख सकते हैं, वीडियो देख सकते हैं। ऐसे ही सारा एप्लीकेशन में आप लोगों का ओपन होगा। अभी चाइल्ड हेल्थ नर्सिंग का क्लासेस चल रहा है, मिडवाइफरी का क्लास विवेक सर ले रहे हैं, ठीक है ना। देख सकते हैं पीडीएफ पे क्लिक कीजिएगा तो पीडीएफ आपके सामने ओपन हो जाएगा, ठीक है। उसी तरीका से आप ओपन कीजिएगा, ये वीडियो ओपन कीजिएगा तो वीडियो ओपन हो जाएगा, वीडियो पे क्लिक कीजिएगा तो ये जैसे क्वालिटी भी है कि कौन सा क्वालिटी में आप देखना चाहते हैं वीडियो को, तो ये वीडियो भी आपका आपके सामने ओपन हो जाएगा। हर एक चीज जो है ना आप लोग को प्रॉपर वे में दिया जा रहा है, पूरा कंप्लीट थ्योरी करवाया जा रहा है। इसमें जैसे जैसे क्लासेस और ऐड होगा इसमें और ऐड ऑन होते चला जाएगा, ठीक है ना। जैसे जैसे क्लासेस और आगे बढ़ते चले जाएगा यहाँ पे नया फोल्डर बनते जाएगा और यहाँ पर अपलोड हो जाएगा। जैसे हेल्थ प्रमोशन का ही बना हुआ, child health nursing, midwifery, health centre में चार का ही बना हुआ, दो को और बनेगा। अगर टेक्निकल नॉन टेक पार्ट पूछेगा एग्जाम में, अगर सिलेबस में जारी करेगा, अगर करता है तो तो उसका भी यहाँ पर अलग से फोल्डर बन करके आपके सामने एप्लीकेशन पे शो कर दिया जाएगा। साथ में जो मॉक टेस्ट होता है, मॉक टेस्ट का यहाँ पर रिजल्ट भी पब्लिश कर दिया जाता है, जो कि अपने देख, देख सकते हैं नेहा कुमारी, सिमरन, ये सब जो है ना टेस्ट दे रहे हैं, अच्छा खासा नंबर ला रहे हैं। ये सारा फैसिलिटी इन लोगों को एप्लीकेशन में दिया जा रहा है। और एप्लीकेशन में देखिए लाइव क्लास अभी चल भी रहा है, अभी लाइव क्लास ये यहाँ पर चल रहा है, ठीक है ना। देखिए यहाँ पर लाइव क्लास चल रहा है, यहाँ पर क्वालिटी भी देख सकते हैं, अभी करंट में लाइव क्लास चल रहा है। यहाँ पर सब कमेंट चैट लोग एप्लीकेशन पे जो क्लासेस चल रहा है, यहाँ पर लोग सब कमेंट भी कर रहे हैं कैसे कैसे क्लासेस चल रहा है जो, ठीक है ना। तो ऐसे आप लोग का पूरा सारा क्लासेज जो है ना एप्लीकेशन पर मिलने वाला है, ठीक है ना। पूरा क्लासेस एप्लीकेशन पर ऐसे मिलने वाला है, ठीक है ना। देख सकते हैं ऐसे क्लासेस भी अभी चल रहा है, यहाँ पर कमेंट भी। तो आप लोग जो है ना सारा कंटेंट आप लोग को एप्लीकेशन में मिलता है। तो आप लोगों को करना क्या है, एप्लीकेशन जब ज्वाइन कीजिएगा तो आप लोग को जैसे यहाँ पर देखिएगा फाउंडेशन बैच है, फाउंडेशन बैच में जो ही ज्वाइन करना anm का, ये सब पैरामेडिकल पॉलिटेक्निक ये सब नहीं है, ये आपको anm GNM का फाउंडेशन बैच ज्वाइन करना एप्लीकेशन से, और वहां पे पूरा कंप्लीट रूप में थ्योरी करवाया जाता है। सबसे पहले थ्योरी पे पकड़ होना चाहिए, थ्योरी जब कंप्लीट रहेगा तो आप कोई भी क्वेश्चन को आसानी से बना पाइएगा, ठीक है ना। ऑब्जेक्टिव एबीसीडी करने से कुछ नहीं कर पाइएगा, ठीक है ना, क्योंकि बिना थ्योरी से अभी 10,709 जो एग्जाम है उसमें आप लोगों ने देखा होगा क्वेश्चन पूछा था, मतलब medium level, medium to tough level का क्वेश्चन था, बट क्वेश्चन का जो ऑप्शन सेट था ना उसमें ऐसा ऑप्शन सेट किया गया था जो कि आपको लगेगा कि ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, या ये भी हो सकता है, चारों ऑप्शन में से, लेकिन उसमें सबसे बेस्ट आंसर क्या हो सकता है वो सेलेक्ट करना था। जो वो दिमाग अच्छे से लगा दिए वो अच्छा खासा स्कोर ले जो है ना एग्जाम में कर गए थे। इस बार जो एग्जाम हुआ तो उसमें से कुछ ऐसे भी कैंडिडेट हमारे थे जो कि पचासी प्लस भी नंबर लाए थे, जिसका स्क्रीनशॉट वगैरह स्कोर कार्ड का ग्रुप में भी सेंड किया गया था, ठीक है ना। और देखिए इनका ये वैकेंसी में इतना ज्यादा जो Study INDIA ADDA से रिजल्ट हुआ है, लेकिन ये जो 10,709 जो वैकेंसी है ये कोर्ट कचहरी के चक्कर में जो है ना पड़ा हुआ है। अभी जो है ना सुप्रीम कोर्ट में वैकेंसी जो कोर्ट कचहरी का मामला चल रहा है, इस वजह से वो रिजल्ट को पूरा ओपनली डिस्प्ले नहीं किया गया, क्योंकि स्टूडेंट्स लोग का बहुत लोग बोल रहे थे कि सर ये वैकेंसी में के में इससे रिजल्ट तो हो गया बट नौकरी मिलेगा नहीं मिलेगा क्या पता, अभी सर शेयर करने में अच्छा नहीं लगता है, ठीक है ना, ये एक आध वो बोल रहे थे, ठीक है ना, इस वजह से पूरा ओपनली नहीं किया गया। बट आप कहीं पे भी पूछिएगा अट्ठासी सौ तिरपन में सबसे ज्यादा रिजल्ट हुआ, जो कि ऑलरेडी सब जो है ना बिहार में सभी डिस्ट्रिक्ट में ऑलरेडी ज्वाइन किए हुए हैं, और ये वाला वैकेंसी तो कोर्ट में पड़ा हुआ है, इसमें तो इतना ज्यादा रिजल्ट हुआ था ना, और जिस वजह से ऑलरेडी इस जब, जब नया वैकेंसी की बात जैसे ही सुने ऑलरेडी सब स्टूडेंट ऑलरेडी ज्वाइन कर लिए ये भी और स्टडी कर रहे हैं। तो आप अभी अगर सोच रहे हैं कि वैकेंसी आएगा तब पढ़ेंगे, तब आप बहुत पीछे हो जाएगा और ये वैकेंसी भी चला जाएगा आपके हाथों से, ठीक है ना, क्योंकि ये विधानसभा का इलेक्शन जब 2025 में होने जा रहा है, इस वजह से बल्क में वैकेंसी आ रहा है और ये वैकेंसी का फायदा उठाना है तो अभी से ही लगना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगा। एबीसीडी जो यूट्यूब पे कहीं कहीं लगे रहते हैं ना, इसका ये इसका भी, वो सबसे रिजल्ट नहीं होता है, आपको थ्योरी थ्यो, पूरा पढ़ना पड़ेगा, तभी आप ढंग से कंप्लीट कर पाइएगा सिलेबस। उसके बाद ऑब्जेक्टिव करने मजा आता है, तभी यहाँ पर देख सकते हैं रिजल्ट, अ, स्टूडेंट लेते हैं और यहाँ पर टेस्ट भी देते हैं, जिससे पता चलता है, वीकली टेस्ट, जिससे पता चलता है कि आप पढ़े हैं तो कहाँ तक आपका जो है ना पढ़ाई कैसा चल रहा है जो, ठीक है ना। और इसके लिए ज्वाइन करने के लिए आपको करना क्या पड़ेगा, ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले, अ, ये ऑफर जो है ना, देखिए 25/4 तक ये ऑफर था, ये ऑफर को बढ़ा करके मैं आप लोगों के लिए स्पेशल फिर से ऑफर देता हूं, ध्यान दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर स्टूडेंट्स का प्यार चलता है, ठीक है ना। तो ध्यान दीजिएगा, ये जो ऑफर है पच्चीस, अ, नहीं बीस जो है ना, बीस छह दो हजार चौबीस तक ऑफर है। तो जो स्टूडेंट अभी तक सोच रहे हैं, सोचिए नहीं तो सोचते रह जाइएगा, वैकेंसी आपको सोचते सोचते निकल जाएगा, ठीक है ना। ज्वाइन कर लीजिए, बारह सौ निन्यानवे फी है इसमें। अगर एस आई ए दो सौ अगर एप्लीकेशन से ज्वाइन करते वक्त कूपन कोड लगाइएगा तो दो सौ रुपया का छूट हो जाएगा, डिस्काउंट मिल जाएगा, यानी, अ, जो है ना एक हजार निन्यानवे रुपया में ये पूरा कोर्स आपको, लगभग ग्यारह सौ में कोर्स आपको पूरा कंप्लीट मिल जाएगा। तो जो अब स्टूडेंट अभी तक ज्वाइन नहीं किए हैं वो पचासी चौवालीस, पचासी चौवालीस, इकसठ तिरपन बावन नंबर पर कॉल करके फटाफट ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है ना, फटाफट ज्वाइन कर सकते हैं। कॉल बिजी रहेगा तो व्हाट्सअप कर सकते हैं, ठीक है ना, या फिर डायरेक्ट Study India Adda एप्लीकेशन से आप कोर्स को परचेज करके वहां से स्टडी कर सकते हैं, ठीक है ना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है ना। और क्लासेज का टाइमिंग, नया टाइम टेबल जल्दी आपको एप्लीकेशन पे शेयर कर दिया जाएगा, ठीक है ना। बाकी अभी जैसे जैसे क्लासेस चल रहा है वैसे आपको कंप्लीट करना है, और टाइम जैसे जैसे आपको बचता है टाइम निकाल करके, तो ये जो आपका फ्री में जो कोर्स दिया गया है, ये आपका, अ, सफलता बैच वाला, ये बैच वाले में जो कंटेंट है वो आपको रिवीजन करना है, जिससे आपको एग्जाम से पहले वेल प्रिपेयर हो जाए कि हमको एकदम रेडी है, बस सरकार एग्जाम ले और मैं एग्जाम को जो है ना अटेंड करने के लिए पूरी तरीका से कंप्लीट किए हुए, कॉन्फिडेंस बिल्डअप किए हुए हूं, पढ़ाई करके, तभी रिजल्ट जो है ना हर हाल में होगा। बस मेहनत करना है और मेहनत के बदौलत ही रिजल्ट होता है, ठीक है ना। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद सेशन अटेंड करने के लिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।